अपनी ताकत को पहचान कर और अपनी ताकत के ऊपर विश्वास कर कर कोई भी इंसान अपने लिए एक बेहतर दुनिया बना सकता है। इन्हीं विचारों के साथ मैं सुचिता गढ़ीवाल आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ Competition Community में। आज हम पढ़ने वाले हैं मध्य प्रदेश में समारोह या फिर मध्य प्रदेश में पर्व या फिर मध्य प्रदेश के प्रमुख व्यक्तियों के संबंध में एमसीक्यू। तो चलिए हमारे पहले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, भवानी प्रसाद मिश्र जी का जन्म स्थान है, मतलब इनका जन्म कहाँ पर हुआ था आपको ये बताना है। सागर, उज्जैन, इंदौर और होशंगाबाद। भवानी प्रसाद मिश्र जी की कुछ कविताएं हैं, कुछ लाइनें हैं, जैसे कि मैं सन्नाटा हूँ फिर भी बोल रहा हूँ, मैं शांत बहुत हूँ फिर भी डोल रहा हूँ, ये सर सर ये खड़खड़ सब मेरी हैं, यह यह रहस्य मैं इनको खोल रहा हूँ। साथ ही हम बात कर लेते हैं कि इनके जन्म की, तो भवानी प्रसाद मिश्र जी का जन्म होशंगाबाद जिले के अंतर्गत हुआ था, जो कि मध्य प्रदेश में आता है और मध्य प्रदेश के दक्षिणी जिलों में से एक है। होशंगाबाद की बात करें तो यहीं पर पचमढ़ी स्थित है, आपको ये चीज भी याद रखनी है। इसका नाम बदलकर नर्मदापुरम भी कर दिया गया है, ये भी आपको याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तकें कालिदास द्वारा लिखित नहीं है? आपको बताना है कि महाकवि कालिदास के द्वारा लिखित पुस्तक कौन सी नहीं है। पहला है मेघदूतम, कुमार संभवम, उत्तर रामचरित्रम और ऋतु संहारम। कालिदास की जब हम बात करते हैं तो मेघदूतम क्लियर है, कालिदास ने लिखी है। कुमार संभवम भी कालिदास के द्वारा लिखी गई है और ऋतु संहारम भी, अर्थात हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उत्तर रामचरित्रम जो है यह कालिदास ने नहीं लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम चलते हैं। रश्मि रेखा नामक पुस्तक का लेखक कौन है या कौन था? गजानन माधव मुक्तिबोध, बालकृष्ण शर्मा नवीन, हरिशंकर परसाई और भवानी प्रसाद मिश्र। देखिए ये सारे लेखक रहे हैं, लेकिन जब हम बात करते हैं रश्मि रेखा की, तो रश्मि रेखा का लेखन किया था बालकृष्ण शर्मा नवीन जी के द्वारा, और जिन्हें पत्रकारिता के युग के निर्माता के रूप में भी जाना जाता है। कविराय की कुंडलियां, मृत्यु अथवा हत्या और अमर बलिदान किसकी प्रमुख कृतियां हैं? रामधारी सिंह दिनकर। दिनकर जी की एक कृति आपने सुनी होगी, कौन सी? रश्मि रथी। सुभद्रा कुमारी चौहान, इनकी एक कृति है जिसका नाम है बिखरे मोती, और दूसरा इन्होंने जो रानी लक्ष्मीबाई के ऊपर लिखी थी। अटल बिहारी वाजपेयी और इनमें से कोई नहीं। जब हम बात कर रहे हैं अमर बलिदान की या फिर कविराय की कुंडलियों की, तो ये कविता लिखी गई है अटल बिहारी वाजपेयी जी के द्वारा। ये है अटल बिहारी वाजपेयी जी और इनका संबंध मध्य प्रदेश से ही रहा है और उनकी एक बहुत मोटिवेशनल कोट है, वो मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ।
क्या हार में क्या जीत में, किंचित नहीं भयभीत में, कर्तव्य पथ पर जो भी मिला यह भी सही वो भी सही, वरदान नहीं मांगूँगा हो जो कुछ भी, हार नहीं मानूँगा। सीधा सा संबंध है, आपको हार कभी नहीं मारनी है, क्योंकि अगर आप हार मान लेंगे तो आप कभी भी फिर आगे जीत नहीं सकते हैं। ध्रुपद गायन कुमार गंधर्व का जन्म कहाँ हुआ था? देखो ध्रुपद गायक कुमार गंधर्व का जन्म कहाँ हुआ था? मध्य प्रदेश, कर्नाटका, छत्तीसगढ़ और निम्न में से कोई नहीं। बहुत ही आसान है, कुमार गंधर्व का संबंध जो है वो मध्य प्रदेश से है। इस कारण से मध्य प्रदेश सरकार, भारत सरकार के द्वारा डाक टिकट भी जारी किया गया है और मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा कुमार जो हमारे गंधर्व जी हैं इनका समारोह भी आयोजित किया जाता है। लेकिन बात जन्म की करेंगे तो इनका जन्म हुआ था कर्नाटक में, इस कारण से यहाँ पर हमारा आंसर बी सही होगा, ऑप्शन नंबर बी। कठिन काव्य के प्रेत से किस व्यक्ति को जाना जाता है? मतलब किस व्यक्ति को कहा जाता है कि वह कठिन काव्य के प्रेत रहे हैं? कवि केशवदास, कामता प्रसाद गुरु, माखनलाल चतुर्वेदी, इनमें से कोई नहीं। जैसे ही हम बात करते हैं कवि कठिन काव्य के प्रेत की, तो कठिन काव्य का प्रेत कहा गया है कवि केशवदास जी को। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही होगा, ये यहाँ पे आपको कवि केशवदास जी दिखाई दे रहे होंगे। निम्नलिखित में से कौन सा मध्यकाल के साहित्यकार ने, कौन मध्यकाल के साहित्यकार नहीं है? मतलब मध्यकाल में कौन से साहित्यकार नहीं थे? कुंभन दास, गजाधर भट्ट, गोरेलाल पुरोहित और भवभूति। देखो मध्यकाल की बात कर रहे हैं ना, तो मध्यकाल में भवभूति साहित्यकार नहीं थे। बात करते हैं भवभूति की, तो भवभूति महाकवि रहे हैं और इनके द्वारा रजत रांगिनी, महावीर चरितम, उत्तर रामचरितम, जो कि हमने अभी इसके पहले ऑप्शन में देखा था उत्तर रामचरितम, और मालती माधव नामक किताबें भी लिखी गई हैं, कविताएं भी लिखी गई हैं। रहा किनारे बैठ पुस्तक के लेखक कौन हैं? सुभद्रा कुमारी चौहान, शिवमंगल सिंह सुमन, केशवदास, इनमें से कोई नहीं। देखो रहा किनारे बैठ की जब हम बात करते हैं तो इसके लेखक इनमें से कोई नहीं है, क्योंकि इसके लेखक हैं शरद जोशी जी। तो रहा किनारे बैठ के लेखक रहे हैं शरद जोशी, तो इनमें से कोई नहीं। यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। उस्ताद अलाउद्दीन खां संगीत एवं कला अकादमी किस जिले में स्थित है? ग्वालियर, सतना, भोपाल, इनमें से कोई नहीं। देखो जैसी बात आती है ना उस्ताद अलाउद्दीन खां की, तो आपको पता होगा कि इन्होंने अपना संपूर्ण जीवन मध्य प्रदेश के मैहर वाले क्षेत्र में बिताया। तो मैहर किस जिले के अंतर्गत आता है? तो मैहर आता है हमारा सतना जिले के अंतर्गत, अर्थात यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी सही होगा। सतना जिले के अंतर्गत मैहर आता है। तो उस्ताद अलाउद्दीन खां समारोह जो है या कला अकादमी जो है वह कहाँ मनाई जाती है? तो कला अकादमी जो है वो मैहर में मनाई जाती है। तो यहाँ पे उस्ताद अलाउद्दीन खां की अकादमी और उस्ताद अलाउद्दीन खां समारोह दोनों मैहर सतना में मनाया जाता है।
मध्य प्रदेश में उर्दू अकादमी भोपाल में कब स्थापित की गई? क्वेश्चन आपसे ये पूछ रहा है। 1966, 1976, 1989, इनमें से कोई नहीं। देखो मध्य प्रदेश में उर्दू कला अकादमी की जब हम बात करते हैं तो ये भोपाल में स्थापित की गई और 1976 में स्थापित की गई, अर्थात हमारा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो जाएगा। इस अकादमी को आप देख सकते हैं, यहीं पर उर्दू अकादमी स्थित है। संत सिंगाजी मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र के निवासी थे? बुंदेलखंड, बघेलखंड, मालवा और निमाड़। देखो संत सिंगाजी का मेला कहाँ लगता है, याद आ रहा होगा। संत सिंगाजी के गीत कहाँ गाए जाते हैं? तो हमने पढ़ा था कि कल ही तुम कहाँ जाना, संत सिंगाजी की समाधि पे जाना। क्यों जाना है, क्यों जाना है? क्योंकि वो निमाड़ में हमने पढ़ा था कि निमाड़ में सबके दुख हर लेते, इस टाइप की कुछ हमने ट्रिक पढ़ी थी, तो आपको याद होगा कि निमाड़ वाले क्षेत्र में संत सिंगाजी का संदर्भ है, तो इस कारण से यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। मध्य प्रदेश शासन द्वारा संगीत क्षेत्र में दी जाने वाली फेलोशिप कौन सी है? श्रीकांत वर्मा, अलाउद्दीन खां, चक्रधर सिंह और अमृता शेरगिल। देखो मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा संगीत के क्षेत्र में जो फेलोशिप दी जाती है वो होती है चक्रधर फेलोशिप। और आप देख सकते हैं चक्रधर जो है वो रायगढ़ के राजा रहे हैं, जो कि इनका सीधा संबंध जो है वो वर्तमान के छत्तीसगढ़ से है। बिखरे मोती के रचयिता हैं मुक्तिबोध, आज्ञेय, सुभद्रा कुमारी चौहान और दिनकर। जब हम बात करते हैं बिखरे मोती की, तो बिखरे मोती की रचना की गई थी सुभद्रा कुमारी चौहान जी के द्वारा। इस कारण से यहाँ पर हमारा ऑप्शन सी होगा सुभद्रा कुमारी चौहान। ये आप देख सकते हैं। इसके अलावा सुभद्रा कुमारी चौहान ने और भी बहुत सारी कविताएं लिखी हैं जो महत्वपूर्ण हो जाती हैं। कौन सा साहित्यकार मध्य प्रदेश से संबंधित नहीं है? धर्मवीर भारती, शरद जोशी, प्रभाकर माछवे और हरिशंकर परसाई। देखो जैसे ही हम बात कर रहे हैं ना कि कौन सा साहित्यकार मध्य प्रदेश से संबंधित नहीं है, तो इनका नाम है धर्मवीर भारती, क्योंकि धर्मवीर भारती जो है इनका जन्म इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में हुआ था और इनका जन्म मध्य प्रदेश से संबंधित नहीं है। इसके अलावा इनकी प्रमुख रचनाएं आप देख सकते हैं। कनुप्रिया एक प्रमुख रचना है, सूरज का सातवां घोड़ा, गुनाहों का देवता, ये प्रमुख इनकी रचनाएं भी हैं। एक भारतीय आत्मा के नाम से किस प्रसिद्ध हिंदी साहित्य के साहित्यकार को जाना जाता है या फिर साहित्य के लेखक कौन है? माखनलाल चतुर्वेदी, बालकृष्ण शर्मा नवीन, गजानन माधव मुक्तिबोध और भवानी प्रसाद मिश्र। देखो क्या पूछ रहा है आपसे, एक भारतीय आत्मा के नाम से किसे जाना जाता है? तो एक भारतीय आत्मा के नाम से जाना जाता है माखनलाल चतुर्वेदी जी को। तो इस कारण से यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही होगा।
मध्य प्रदेश के किस कवि को भारत का शेक्सपियर कहा जाता है? कालिदास, भर्तृहरि, भवभूति और माखनलाल चतुर्वेदी। देखो भर्तृहरि तो पहले ही हटा दो, भर्तृहरि एक संत रहे हैं, एक राजा रहे हैं, तो यहाँ से हट जाएगा। बचा कालिदास, इसका सही आंसर है कि भारत के शेक्सपियर के रूप में हम कालिदास को जानते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तानसेन संगीत समारोह खालिस्तान में आयोजित किया जाता है, यहाँ पर खालिस्तान होना चाहिए था, खालिस्तान में आयोजित किया जाता है। भोपाल, इंदौर, रांची, ग्वालियर। देखो तानसेन जी का जन्म कहाँ हुआ था? ग्वालियर वाले क्षेत्र में। इनकी समाधि कहाँ है? ग्वालियर में। तो समारोह कहाँ होगा? वो भी ग्वालियर में होगा। तो विश्व संगीत समागम में तानसेन समारोह का आयोजन ग्वालियर जिले के अंतर्गत होता है, अर्थात option number D. Pandit Kumar Gandharva Samaroh Khalistan में आयोजित होता है। इंदौर, महेश्वर, धार और देवास। देखो कुमार गंधर्व की जब हम बात करते हैं तो कुमार गंधर्व आपको याद आ गया होगा, इनका जन्म कर्नाटक में हुआ था। इसके अलावा कुमार गंधर्व समारोह कहाँ होता है? आपको दिमाग में चल रहा होगा शायद इंदौर या फिर महेश्वर में, पर नहीं, कुमार गंधर्व समारोह जो है वो देवास में आयोजित होता है, अर्थात यहाँ पर जो है हमारा ऑप्शन नंबर डी सही होगा। कौन सा शास्त्रीय संगीत का घराना मध्य प्रदेश से संबंधित नहीं है? मैहर घराना, ग्वालियर घराना, सोनिया घराना या फिर सेनिया घराना और साराभाई घराना। देखो शास्त्रीय संगीत की जब हम घराने की बात करते हैं तो आपको पता होगा कि जो तानसेन रहे हैं उनका घराना हुसैनी घराना कहलाता है। इसके अलावा यहाँ के आंसर की बात करें तो इसका सही आंसर होगा साराभाई घराना। साराभाई घराना का संबंध मध्य प्रदेश से बिल्कुल भी नहीं है। और ये जो आपको दिखाई दे रही है ये साराभाई घराने का की प्रमुख शास्त्रीय शास्त्रीय संगीतज्ञ हैं। नेक्स्ट चलते हैं, पंडित माखनलाल चतुर्वेदी का जन्म कहाँ हुआ था? भोपाल, होशंगाबाद, सीहोर और रायसेन। पंडित माखनलाल चतुर्वेदी जी का जन्म मध्य प्रदेश में होशंगाबाद जिले के अंतर्गत हुआ है, अर्थात यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। भारतीय संगीत शास्त्रीय संगीत का घराना आमिर खान द्वारा स्थापित किया गया था। कौन सा घराना था वो? आगरा घराना, इंदौर घराना, किराना और पटियाला। देखो जब हम भारतीय शास्त्रीय संगीत के घराने की बात करते हैं जो कि आमिर खान के द्वारा स्थापित किया गया था, वो घराना था हमारा इंदौर घराना। और इस घराने की महत्वपूर्ण बातें भी हम ऑलरेडी देख चुके हैं।
निम्नलिखित संस्कृत कवियों में से कौन से मध्य प्रदेश से संबंधित नहीं है? कल्हण, भवभूति, मंडन मिश्रा और कालिदास। देखो जैसे ही बात आ रही है कि संस्कृत कवियों, मतलब कौन कौन से संस्कृत कवि रहे हैं, उनमें से हमने बात करनी है, तो इसका सही आंसर होगा हमारा कल्हण। कल्हण का संबंध मध्य प्रदेश से बिल्कुल भी नहीं रहा है। भवभूति मध्य प्रदेश से रहे हैं, कालिदास और मंडन मिश्रा तीनों जो हैं वो एमपी से संबंधित रहे हैं। अर्थात यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। प्रसिद्ध शास्त्रीय गायक तानसेन का संबंध किस घराने से था? इंदौर घराना, ओरछा घराना, ग्वालियर घराना और जबलपुर घराना। इसका आंसर तो आप सोते सोते भी दे सकते हो कि ग्वालियर घराना इसका सही आंसर होगा। और ग्वालियर के अंतर्गत भी कौन सा घराना? तो हुसैनी घराना, क्योंकि हुसैनी जो है वो तानसेन की पत्नी का नाम था। ईसुरी मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र के लोक साहित्यकार के कवि थे या मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र के लोक साहित्यकार थे? बघेलखंड, बुंदेलखंड, निमाड़ और मालवा। देखो ईसुरी की जैसे ही बात हो रही है ना, तो ईसुरी का सीधा संबंध रहा है बुंदेलखंड से। और बुंदेलखंड कौन सा क्षेत्र है? टीकमगढ़, छतरपुर वाला क्षेत्र बुंदेलखंड, ये महाराजा छत्रसाल वाला क्षेत्र। तो अर्थात यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल हमारा सही हो जाएगा। हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के इंदौर घराने का संस्थापक किसे माना जाता है या कौन है? आमिर खां, शाहमीर खां, बशीर खां और अमन अली खां। देखो अब भी हमने थोड़ी देर पहले इससे संबंधित क्वेश्चन लगाया था कि आमिर खां के द्वारा कौन से घराने की स्थापना की गई। बात हो रही है इंदौर घराने की, तो इसकी स्थापना आमिर खां के द्वारा की गई थी। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। केशव जयंती समारोह खालिस्तान में आयोजित किया जाता है। केशव जयंती समारोह की बात करेंगे भोपाल, धार, ओरछा और भिंड। तो यह समारोह जो है यह भोपाल जिले में आयोजित किया जाता है। इसके साथ ही साथ में भोपाल जो है यह मध्य प्रदेश की राजधानी के रूप में भी जानी जाती है। तो इसका सही आंसर होगा option number A. Madhya Pradesh के प्रसिद्ध सितार वादक का नाम बताइए। पंडित निखिल बनर्जी, पंडित रविशंकर, अनुपमा देवी, उस्ताद शाही परवेज खान। देखो जब बात कर रहे हैं हम सितार वादक की, तो मध्य प्रदेश में प्रमुख सितार वादक रहे हैं पंडित रविशंकर। तो पंडित रविशंकर का संबंध किससे? सितार से है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर हमारा सही हो जाएगा। कवि कालिदास द्वारा अपने महाकाव्य मेघदूत में इस जगह को मान दिया गया है, मतलब सम्मान दिया गया है किस जगह को? उज्जैन, मांडू, रीवा और होशंगाबाद। इसका आंसर भी हमने ऑलरेडी पढ़ा था कि जो हमारे कालिदास जी हैं उन्होंने मेघदूत में उज्जैन के बारे में बातें की थी। तो हमारा ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही होगा, उज्जैन।
केवल दो संगीतकारों को अब तक भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। एक तमिलनाडु से एम एस सुब्बुलक्ष्मी हैं और अन्य मध्य प्रदेश से थे, वो कौन है? आशा भोसले, लता मंगेशकर, सरोजनी मिश्रा और कमला देवी। देखो जैसे ही बात आ रही है ना भारत रत्न से, तो आपको पता है लता मंगेशकर जी को भारत रत्न दिया गया है, तो सीधा सीधा आंसर होगा लता मंगेशकर जी। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। हंसते हैं रोते हैं किसकी कृति है? शरद जोशी जी की, हरिशंकर परसाई जी की, मुल्ला रमू जी की और सेठ राम की। तो हंसते हैं रोते हैं जो कृति है वो हरिशंकर परसाई जी की है, अर्थात यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर भी बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके साथ हमने मध्य प्रदेश के प्रमुख व्यक्तियों से संबंधित एमसीक्यू को यहाँ पर समाप्त कर लिया। आपको हमारी वीडियोस कैसी लग रही है हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you so much. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।